वाराणसी में एक श्रेष्ठी का पुत्र रहता था, जिसका नाम यश था। वह तरुण था और देखने में बहुत आकर्षक था। वह अपने माता पिता का दुलारा था और बहुत वैभवपूर्ण जीवन व्यतीत करता था। उसके बहुत से नौकर चाकर थे। उसके अंतपुर महल में बहुत सी स्त्रियाँ थी और उसका सारा समय नृत्यगान, सुरापान और काम भोगों में ही व्यतीत होता था। समय बीतने पर उसे विरक्ति की भावना ने आ घेरा। उसकी चिंता यह थी कि वह इन रंग रलियों से कैसे छुटकारा पा सकता था। जिस जीवन को वह व्यतीत कर रहा था, क्या उससे भी श्रेष्ठतर कोई जीवन मार्ग था? यह समझ पाने में असमर्थ की वह क्या करे। उसने अपने माता पिता का घर छोड़ देने का निर्णय कर लिया। एक रात उसने अपने पिता का घर छोड़ दिया और यो ही भटक रहा था। वह घूमता घूमता ऋषि पतन की ओर चल आया। थकावट के मारे वह एक जगह पर आकर बैठ गया और बैठा बैठा अकेला ही ज़ोर ज़ोर से बड़बड़ाने लगा। मैं कहाँ हूँ? कौन सा रास्ता है? ओहो, इतनी परेशानी है। ओहो, इतना संकट है। यह घटना उसी रात को घटी जिस दिन तथागत ने ऋषि पतन में पंचवर्गीय भिक्षुओं को अपना प्रथम धम्म उपदेश दिया था। ठीक उस समय जब यश ऋषि पतन की ओर बढ़ता हुआ चला आ रहा था, ऋषि पतन में ही विराजमान तथागत बहुत सवेरे उठकर खुली हवा में चक्रमण कर रहे थे। उन्होंने कुल पुत्र यश को देखा, जो दुखद भावनाओं को व्यक्त करके चला आ रहा था और तथागत ने उसकी दुख भरी पुकार सुनकर कहा, कहीं कोई व्यथा ही है, कहीं कोई संकट नहीं है, आ, मैं तुझे रास्ता दिखाऊँगा। और तथागत ने यश कुलपुत्र को अपना उपदेश दिया। और यश ने जब वह उपदेश सुना तो वह हर्षित हुआ और प्रमुदित हुआ। उसने अपने सुनहरे जूते छोड़ दिए और वह जाकर तथागत के पास बैठ गया और उनको आदर पूर्वक नमन किया। बुद्ध के वचन हृदयस्थ करके यश ने तथागत से याचना की कि वह उसे शिष्य रूप में स्वीकार करे। तब तथागत ने उससे कहा, आ और भिक्खु बन, जिसे यश ने मान लिया।
यश के माता पिता यह जानकर बहुत दुखी हुए कि उनका पुत्र लापता हो गया था। पिता यश के खोज में निकला। यश का पिता ठीक उसी तरह से गुजरा जहाँ स्वयं भगवान बुद्ध और यश कुलपुत्र भिक्षु वेश में बैठे थे और वहाँ से गुजरते हुए यश के पिता ने तथागत से पूछा, क्या आपने मेरे पुत्र यश को कहीं देखा है? तथागत ने उत्तर दिया, आओ, तुम्हारा पुत्र मिल जाएगा। यश का पिता अंदर गया तो अपने पुत्र यश के पास ही जा बैठा, किंतु वह उसे पहचान नहीं सका। तथागत ने उसे बताया कि कैसे यश उसके पास आया था और किस प्रकार उनका प्रवचन सुनकर वह भिक्खु बन गया था। तब पिता ने अपने पुत्र को पहचान लिया। उसे इस बात की प्रसन्नता हुई कि उसके पुत्र ने सही मार्ग चुन लिया था। पुत्र यश यश का पिता बोला, तुम्हारी माँ तुम्हारे वियोग के दुख में डूबी है। घर लौटकर अपनी माँ को फिर से जीवन दो। तब यश ने तथागत की ओर देखा और तथागत ने यश के पिता से कहा, गृहपति, क्या तुम यह चाहते हो कि यश फिर गृहस्थी में लौट जाए और पहले की तरह संसार जीवन के विषयों का भोग करे? यश के पिता ने उत्तर दिया, यदि मेरा पुत्र यश आपके साथ ठहरने में ही लाभ पाता है तो वह आपके साथ ही ठहर जाए। यश ने एक पुत्र भिक्खु ही बने रहना उचित समझा। विदा लेने से पहले यश के पिता ने कहा, तथागत मेरे घर में मेरे परिवार के सदस्यों के साथ सादर भोजन ग्रहण करना स्वीकार करे। चीवर धारण कर भिक्षा पात्र हाथ में ले। यश कुलपुत्र सहित तथागत उसके गृहपति पिता के घर पहुँचे। जब वे घर पहुँचे तो उनकी भेंट यश की माता तथा पूर्व पत्नी से हुई। भोजन करने के पश्चात तथागत ने यश गृहस्पति के परिवार के लोगों को धम्मोपदेश दिया। वे बहुत ही प्रसन्न हुए और उन्होंने तथागत की शरण ग्रहण करने का वचन दिया। यश के चार मित्र थे जो वाराणसी के धनी परिवार के पुत्र थे। उनके नाम थे विमल, सुबाहु, पुण्यजीत तथा गवामपति। जब यश के मित्रों ने सुना कि यश ने बुद्ध और उनके धम्म की शरण ग्रहण कर ली है तो उन्हें लगा कि जो यश के लिए अच्छा है वही उनके लिए भी अच्छा होगा। इसलिए वे यश के पास गए और उसने कहा कि वह उनकी ओर से भगवान बुद्ध से प्रार्थना करे कि वह उन्हें भी अपना शिष्य बना ले।
यश ने स्वीकार किया और जाकर भगवान से प्रार्थना की, कृपया मेरे इन चार मित्रों को भी धम्मोपदेश देकर कृतार्थ करे। भगवान बुद्ध ने स्वीकार किया और यश के मित्रों ने भी धम्म में दीक्षा ग्रहण की। इनके अलावा पचास यश मित्रों ने भी दीक्षा ग्रहण कर ली। भवतु सब मंगलम।